नमस्कार, आप देख रहे हैं nmf news, मैं आपके साथ शबनम। इस वक्त की बड़ी खबर aam aadmi party से जुड़ी हुई आ रही है। ED ने एक और बड़ी छापेमारी की है। aam aadmi party के राज्यसभा सांसद संजीव अरोड़ा के घर सुबह सुबह ईडी पहुंची, जिससे aam aadmi party में हड़कंप मच गया। बताया जा रहा है कि एक बड़ा घोटाला संजीव अरोड़ा का सामने आया है, जिसको लेकर ईडी उनके घर पहुंची और सुबह सुबह उनके घर पर तलाशी अभियान चलाया गया। जैसे ही ईडी की छापेमारी की यह खबर सामने आई, aam aadmi party ने बौखलाना शुरू कर दिया। संजय सिंह से लेकर मनीष सिसोदिया तक ने ट्वीट कर दिए और ईडी की कार्रवाई को बीजेपी की साजिश बताया, मोदी सरकार की साजिश बताया। लेकिन चलिए पहले यह बता देते हैं कि संजीव अरोड़ा पर किस घोटाले में ईडी ने छापेमारी की है। बताया जा रहा है कि जमीन से जुड़ा यह घोटाला है। आरोप है कि उन्होंने जालसाजी कर जमीन अलॉट कराई, उसी सिलसिले में यह छापेमारी हो रही है। इस रेड को लेकर aam aadmi party भड़क उठी है और दिल्ली के पूर्व डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया ने केंद्र सरकार पर हमला बोल दिया है। क्या कुछ ट्वीट में मनीष सिसोदिया के जरिए कहा गया, पहले ये बताते हैं। मनीष सिसोदिया ने भड़कते हुए ट्वीट किया और लिखा अपने ट्वीट में, आज फिर मोदी जी ने अपने तोता मैना को खुला छोड़ दिया है। आज सुबह से aam aadmi party के राज्यसभा सांसद संजीव अरोड़ा जी के घर ईडी वाले रेड कर रहे हैं। पिछले दो सालों में इन्होंने अरविंद केजरीवाल के घर पर रेड लिया, मेरे घर पर रेड दिया, संजय सिंह के घर पर रेड दिया, सत्येंद्र जैन के घर पर रेड दिया, कहीं भी कुछ नहीं मिला। लेकिन पूरी शिद्दत से मोदी जी की एजेंसियां लगी हुई हैं कि एक के बाद एक फर्जी केस बनाने में aam aadmi party को तोड़ने के लिए ये लोग किसी भी हद तक जाएंगे। लेकिन कोशिश कितनी भी कर लें, aam aadmi party वाले ना रुकेंगे, ना बिकेंगे, ना डरेंगे। तो संजय सिंह ने यह आरोप लगाया है कि aam aadmi party को तोड़ने के मकसद से aam aadmi party के नेताओं पर ईडी के जरिए रेड करवाई जा रही है। हालांकि ईडी सबूतों के साथ ये छापेमारी कर रही है, गवाहों के साथ ये छापेमारी कर रही है, बावजूद उसके भी aam aadmi party ने जैसे शराब घोटाले में शोर मचाया था, वैसे ही अब जमीन घोटाला जब संजीव अरोड़ा का सामने आया तो उनके खिलाफ भी बौखलाना शुरू कर दिया। आरोप सीधे सीधे लगाए जा रहे हैं कि बीजेपी aam aadmi party को तोड़ने का काम कर रही है, इसलिए ईडी के जरिए ये छापेमारी करवाई जा रही है। अब संजय सिंह ने क्या कुछ ट्वीट करते हुए लिखा है, मोदी सरकार पर तंज कसते हुए क्या कुछ कहा है, ये भी बताते हैं। तो संजय सिंह की तरफ से ट्वीट किया गया और लिखा गया, एक और सुबह एक और रेड, आप सांसद संजीव अरोड़ा के घर ईडी वाले पहुंचे, मोदी जी की फर्जी केस बनाने वाली मशीन 24 घंटे aam aadmi party के पीछे पड़ी हुई है। एससी ने भी कई बार इनको लताड़ा कि झूठे केस बनवाना बंद करो, लेकिन फिर भी ईडी को समझ नहीं आ रहा। ये एजेंसियों कोर्ट को नहीं मानती, सिर्फ अपने आका की मानती है। लेकिन मोदी जी का अहंकार aam aadmi party के नेताओं के हौसलों के सामने बिल्कुल फेल है। फर्जी केस और रेड वाले हथकंडों से आप एक कट्टर ईमानदार पार्टी को तोड़ नहीं सकते मोदी जी।
तो संजय सिंह ने भी यही आरोप लगाया है कि मोदी जी जो हैं वो आम आदमी पार्टी को तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कितने भी हथकंडे आम आदमी पार्टी आजमा ले, वो आम आदमी पार्टी को तोड़ नहीं पाएगी बीजेपी। हालांकि ये आरोप बिल्कुल गलत है, क्योंकि आम आदमी पार्टी शराब घोटाला सामने आया तो उसे भी झूठा बताया, जबकि किसी को भी, जो जितने भी लोग शराब घोटाले में जेल में गए थे, किसी को भी बरी नहीं किया गया है, बल्कि सभी अभी जमानत पर बाहर हैं। ईडी उनके खिलाफ सबूत जुटा रही है, कोर्ट में सबूत पेश कर रही है, चार्जशीट में सबके नाम क्लियर किए लिखे गए हैं कि कैसे शराब घोटाले के पैसे को इधर से उधर भेजा गया, कैसे आम आदमी पार्टी ने शराब नीति बनाकर डील की साउथ लॉबी के साथ, 100 करोड़ रुपए कैसे आए, गोवा चुनाव में कैसे वो पैसे लगाए गए। बावजूद उसके भी आम आदमी पार्टी के नेता कह रहे हैं कि ये घोटाले झूठे हैं, फंसाने की कोशिश की जा रही है। अब इस पूरे मामले पर संजय सिंह ने प्रतिक्रिया दी है, क्या कुछ कहा है वो भी आपको सुनवाते हैं।
प्रधानमंत्री से पूछना चाहता हूं, आपने सत्रह महीने मनीष सिसोदिया जी को जेल में रखा, एक रुपए उनके घर से नहीं मिला, क्या मिला बताइए देश को। आपने दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी को छह महीने जेल में रखा, उनको इंसुलिन नहीं दी, उनको मारने तक की साजिश रची, क्या मिला उनके घर से बताइए आप देश को। आपने सत्येंद्र जैन को दो साल से अधिक समय से जेल में रखा हुआ है, छत्तीस किलो वजन कम हो गया उस व्यक्ति का जेल के अंदर, आपको क्या मिला उनके घर से? आपने मुझे छह महीने जेल में रखा। आप, आपके पास ना देश के रोजगार के लिए काम करने की फुर्सत, ना इलाज के लिए काम करने की फुर्सत, ना शिक्षा के लिए काम करने की फुर्सत, ना देश की तरक्की के लिए काम करने की फुर्सत, ना किसान के लिए काम करने। आपको सिर्फ रेड मारना है दिन रात, और उस एक ऐसी एजेंसी से जिसको बार बार सुप्रीम कोर्ट से लताड़ मिल रही है। और आम आदमी पार्टी और केजरीवाल को खत्म करने के लिए किसी हद तक आप जाएंगे। और जितने भी बेईमान भ्रष्टाचारी देश के हैं, जिसके ऊपर प्रधानमंत्री खुद आरोप लगा ले, लगाते हैं, उनको दूसरे दिन गले लगा लेते हैं।
जो आरोप लगाए
संजीव अरोड़ा, आरोप देखिए क्या है, आरोप मनगढ़ंत कोई ए, सीमा नहीं है उसकी, कितना आरोप आप लगा सकते हैं। और मोदी और भाजपाई इस देश के एक, जिसको कहते हैं ना, नौटंकी दल बन गया ये इनका, फर्जी और झूठ अफवाह कंपनी है ये, इसके अलावा कुछ नहीं है। भारत का प्रधानमंत्री बताता क्यों नहीं कि क्या मिला केजरीवाल जी, क्या मनीष सिसोदिया, क्या संजय सिंह, क्या सत्येंद्र जैन, क्या आपने रेड मारी, आपने पकड़ा, हम लोगों को जेल में डाला, आप बताओ ना देश को क्या मिला आपको।
आपने देश की
संजीव अरोड़ा राज्यसभा के सांसद हैं, बहुत सारे चैरिटी के वर्क करते हैं, तमाम अच्छे काम करते हैं वो, आपने आप उनके घर पे रेड मार दिए इसलिए कि वो आम आदमी पार्टी के सांसद है।
तो संजीव अरोड़ा के घर छापेमारी चल रही है। बताया जा रहा है कि वो एक बड़े बिजनेसमैन हैं, उनके लुधियाना और गुरुग्राम घर पर छापेमारी की गई है। उन्होंने जालसाजी कर जमीन अलॉट करवाई है, जिस मामले में उनके घर ईडी पहुंची है। अब देखना यह होगा कि ईडी को उनके घर से छापेमारी में क्या सबूत हाथ लगते हैं, क्या संजीव अरोड़ा की गिरफ्तारी भी हो सकती है। और यही डर है कि आम आदमी पार्टी ने बौखलाना शुरू कर दिया है। वैसे शराब घोटाले में पंजाब से भी कई नेता फंसे हुए हैं और जिस तरीके से अब ईडी ने नए घोटाले में छापेमारी शुरू की है और कहीं ना कहीं जांच की आंच आगे तक भी पहुंच सकती है। ये रीजन हो सकता है कि आम आदमी पार्टी इतना बौखला रही है। संजय सिंह से लेकर सिसोदिया, केजरीवाल, तमाम नेता बीजेपी पर साजिश के आरोप लगा रहे हैं, तमाम सवाल उठा रहे हैं। अब देखना यह होगा कि संजीव अरोड़ा के खिलाफ ईडी को क्या सबूत मिलते हैं और आगे ईडी क्या कार्रवाई करती है। फिलहाल इस खबर पर आपकी राय क्या है, मैं कमेंट कर जरूर बताएं। नमस्कार।